Hello friends, this is CA Atul Mittal, author of the book Crux of Indian Economy for IAS Prelims exam. Friends, आप ये बुक I S self study dot com से फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। आज हम देखते हैं Finance Commission, article 280 of constitution. देखिए कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 280 कहता है कि हर पांच साल में president, president Finance Commission constitute करेगा, जिसमें एक चेयरमैन होगा, चार अदर मेंबर होंगे। अब Finance Commission का काम क्या है? Finance Commission रिकमेंडेशन देता है प्रेसिडेंट को कि सेंट्रल गवर्नमेंट को जितना भी टैक्स मिलता है उस टैक्स में स्टेट गवर्नमेंट को कितना शेयर मिलना चाहिए। तो देखिए जैसे फिफ्टींथ Finance Commission था, फिफ्टींथ Finance Commission ने बोला कि सेंट्रल गवर्नमेंट को जितना टैक्स मिलता है उसमें से 41% शेयर स्टेट गवर्नमेंट को मिलना चाहिए, तो जिसको हम बोलते हैं वर्टिकल डिवोल्यूशन। उसके बाद ये जो फोर्टी परसेंट, 41% है, इसमें से टोटल इंडिया में स्टेट कितनी, 28 स्टेट है, तो 28 स्टेट में ये कैसे बटेगा 41%, उसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल डिवोल्यूशन। तो इसके लिए रिकमेंडेशन देता है। दूसरा क्या है कि कंसोलिडेटेड फंड से लोकल बॉडीज को, स्टेट गवर्नमेंट को कितनी ग्रांट मिलनी चाहिए, वो सारी रिकमेंडेशन ही देता है। रिकमेंडेशन के बाद इसकी जो रिपोर्ट है प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में रिपोर्ट को रखता है। उसके बाद देखिए ये रिकमेंडेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर है कि वो कौन-कौन सी रिकमेंडेशन कितनी एक्सेप्ट करती है, लेकिन जनरली ये देखा गया है कि Finance Commission जो भी रिकमेंडेशन देता है सेंट्रल गवर्नमेंट उसको एक्सेप्ट कर लेती है। देखिए fourteen Finance Commission, fourteen Finance Commission था, इसने रिकमेंडेशन दी थी 1 अप्रैल 2015 से 31 मार्च 2020 के लिए रिकमेंडेशन दी थी कि इन 5 सालों में जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट को टैक्स का शेयर मिलता है उसमें स्टेट गवर्नमेंट का शेयर कितना रहेगा और जो स्टेट गवर्नमेंट लोकल बॉडीज को कितनी ग्रांट मिलनी चाहिए। इसके चेयरमैन why we Reddy थे, इसने 42% दिया था। इसने देखिए थर्टीन Finance Commission ने 32% रिकमेंड किया था और फोर्टीन Finance Commission ने 32 से एकदम जंप 10% जंप करके 42% रिकमेंड किया। लेकिन फिफ्टींथ Finance Commission है, फिफ्टींथ Finance Commission ने क्या किया, 42 की जगह 41% रिकमेंड किया स्टेट का शेयर, 1% कम कर दिया। कम क्यों किया? क्योंकि देखिए जे एंड के जो पहले स्टेट था अब वो यूटी बन गया, तो अब उसको कैटर किसको करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट को करना है। तो देखिए जो Finance Commission रिकमेंडेशन करता है वो स्टेट के लिए करता है, यूनियन टेरिटरी के लिए नहीं करता। आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में न्यूज आती है कि दिल्ली गवर्नमेंट कहती है कि हम लोग इतना सारा डायरेक्ट टैक्स पे करते हैं, लेकिन हमें केवल 325 करोड़, पिछले 18 साल से दिल्ली गवर्नमेंट को सेंटर से 325 करोड़ ग्रांट मिल रही है केवल, उसको कोई शेयर नहीं मिलता। शेयर जो मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट के टैक्स में केवल 28 स्टेट को मिलता है, यूटी को नहीं मिलता है। तो फिफ्टीन Finance Commission ने रिकमेंड किया 42 की जगह 41% रिकमेंड किया। 1% कम क्यों किया? क्योंकि पहले जे एंड के का हिस्सा करीब 0.8585% होता था, तो इन्होंने 1% हिस्सा कम कर दिया, शेयर कम कर दिया, 41 कर दिया कि अब जे एंड के को सेंट्रल गवर्नमेंट को टेक केयर करना है।
तो 15th Finance Commission, देखिए फ्रेंड्स 15th Finance Commission है, प्रेसिडेंट ने कॉन्स्टिट्यूट किया था 27 नवंबर 2017 को। इसको 5 साल के लिए रिपोर्ट देनी थी, 2020 से 25, 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2025 तक की रिपोर्ट देनी थी। बाद में क्या हुआ, बाद में गवर्नमेंट ने इसका पीरियड एक साल और बढ़ा दिया। बोला आप पहले साल के लिए तो इंटरिम रिपोर्ट दीजिए 20-25 के लिए, और अगले 5 साल के लिए आप क्या कीजिए, फाइनल रिपोर्ट दीजिए। एक साल इसका टेन्योर बढ़ा दिया, 6 साल का हो गया। क्यों बढ़ा दिया? गवर्नमेंट ने कहा कि हमने काफी सारे रिफॉर्म्स लेके आए हैं, जीएसटी रिफॉर्म्स लेके आए हैं, इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड है, तो बहुत सारे रिफॉर्म्स हैं, तो आपको वो रिफॉर्म्स को भी ध्यान में रखना है। तो आप दो रिपोर्ट दीजिए, दो सौ, दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए इंटरिम रिपोर्ट और इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस पांच साल के लिए फाइनल रिपोर्ट दीजिए। तो Finance Commission के चेयरमैन श्री एन के सिंह थे, ये प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इन्होंने क्या किया, अमेंडमेंट और किया, टर्म ऑफ रेफरेंस में भी अमेंडमेंट किया। टर्म ऑफ रेफरेंस में उन्होंने कहा कि आप डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी के लिए अलग से फंड अलोकेट कीजिए Finance Commission के लिए। तो देखिए 15th Finance Commission ने दो रिपोर्ट दी। पहली रिपोर्ट दी वो फिफ्थ दिसंबर 2019 में दी, जिसमें 2020-21 के लिए रिकमेंडेशन थी। फिर दूसरी रिपोर्ट अक्टूबर 20 में दी, जिसमें नेक्स्ट 5 ईयर के लिए थी। और Finance Commission की देखिए दूसरी जो रिपोर्ट आई थी वो अक्टूबर 2020 में आई थी, कोविड नाइनटीन के टाइम आई थी। तो इसका जो टाइटल था वो था Finance Commission in Covid time. अब देखिए रिकमेंडेशन क्या दी थी, रिकमेंडेशन मैंने आपको बताया था कि रिकमेंडेशन में इन्होंने कितना परसेंट दिया, 41% दिया। फोर्टीन Finance Commission ने 42% रिकमेंड किया था स्टेट का शेयर, इन्होंने 41% रिकमेंड किया। इन्होंने कहा 1% हमने जम्मू एंड कश्मीर के लिए रोक लिया है, क्योंकि जम्मू कश्मीर अब यूटी बन गया, अब सेंट्रल गवर्नमेंट को उसको टेक केयर करना है। तो देखिए अब वर्टिकल मैंने आपको अभी बताया कि ये जो 41% है ये तो वर्टिकल डिवॉल्यूशन हो गया। अब 41% को 28 स्टेट में कैसे बांटेंगे उसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल डिवॉल्यूशन। तो देखिए ये देखिए एक बार state share, eleventh Finance Commission ने 29% रिकमेंड किया था, ट्वेल्थ ने 30%, 13 ने 32, 14 ने 42%, यानी 14 Finance Commission ने 10% बढ़ा दिया था एकदम से। फिर 15 Finance Commission की इंटरिम रिपोर्ट में भी 41% और फाइनल रिपोर्ट में भी 41%। अब 41% को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन। तो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन में देखिए 41% है, तो 41% में बिहार का शेयर 10% है करीब, और सबसे ज़्यादा शेयर है यूपी का, यूपी का 17% शेयर है 41% में। अब ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं स्टेट के बीच में, ये किस बेसिस पर करते हैं? तो इसके लिए देखिए इन्होंने बेसिस जो दिया है वो ये है क्राइटेरिया।
वेट असाइन, देखिए 15 Finance Commission और 14 Finance Commission, देखिए 14 Finance Commission में पॉपुलेशन को 27.5% वेट दी थी, और जबकि 15 Finance Commission में पॉपुलेशन को 15% वेट दिया है। और दूसरी बात, पॉपुलेशन कौन सी ली है, बेस ली है 2011। तो देखिए जो साउथ की स्टेट है उनका ये कहना था कि देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर, 1971 की पॉपुलेशन हम वेट लेते हैं कहीं भी, आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में देखोगे, इस साउथ की स्टेट का ये कहना है भाई हमने पॉपुलेशन को कंट्रोल किया, अगर आप पॉपुलेशन का वेट ज़्यादा रखोगे ठीक है तो हमें नुकसान होगा। तो पहले 14 Finance Commission में भी इन्होंने इश्यू रेज किया था कि आप 2011 का डेटा क्यों ले रहे हो, आप दो हज़ार उन्नीस सौ इकहत्तर का डेटा लीजिए, क्योंकि 1971 के बाद जब फैमिली प्लानिंग वो इंसेंटिव लॉन्च हुए थे, साउथ की स्टेट ने काफ़ी पॉपुलेशन को कंट्रोल किया। तो उनका कहना है कि भाई पॉपुलेशन को आप उन्नीस, नाइनटीन सेवेंटी वन की पॉपुलेशन का डेटा लीजिए, लेकिन 15 Finance Commission के टर्म्स ऑफ रेफरेंस में पॉपुलेशन डेटा 2011 दिया गया है, तो उनकी मजबूरी थी 2011 लेना। तो उन्होंने क्या किया, 12.5% डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस ले ली कि जो साउथ की स्टेट है वो ऑब्जेक्शन रेज कर रही थी, तो उन्होंने 12.5% वेट दिया डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस को, यानी कि जिन स्टेट की टीएफआर टोटल फर्टिलिटी रेट कम है उनको उन्होंने हाई डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस की जोन में रखा, उनको ज़्यादा वेट दिया। तो इस तरह से उनका जो था कि पॉपुलेशन वेट पहले 27.5% था, अब 15 फाइनेंस में 15 था, 12.5% डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस को दे दिया। इसके बाद एरिया को सेम वेट रखा है इन्होंने, फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी कवर इन्होंने बढ़ा दिया है। इन्होंने कहा भाई देखिए क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो फॉरेस्ट, जो स्टेट गवर्नमेंट फॉरेस्ट पे ज़्यादा फोकस कर रही है, फॉरेस्ट कवर बढ़ रहा है, उनको ज़्यादा इंसेंटिव मिलना चाहिए। इनकम डिस्टेंस को कम कर दिया। इनकम डिस्टेंस देखिए पहले 50% वेट था, अब 45% हो गया। इनकम डिस्टेंस क्या होती है, इसमें क्या करते हैं, पर कैपिटा जीडीपी देखते हैं, पर कैपिटा जीडीपी, हर स्टेट की पर कैपिटा जीडीपी निकालते हैं, और जो हाईएस्ट जीडीपी होती है, जिस स्टेट की हाईएस्ट जीडीपी होती है उसको वेट लेते हैं, उसके बेसिस पर देखते हैं कि डिस्टेंस कितना है, इनकम डिस्टेंस कितना है। तो देखिए सबसे ज्यादा जीडीपी गोवा की है, देन सिक्किम की है, लेकिन ये दोनों स्टेट छोटे थे तो तीसरे नंबर पर हरियाणा की थी, तो इन्होंने हरियाणा को बेस लिया, उसके बेसिस पे इन्होंने इनकम डिस्टेंस निकाला। तो ये कम इसलिए किया क्योंकि जो स्टेट थे वो ये कह रहे थे कि भाई पुअर स्टेट है, वो कोई कुछ कर नहीं रही है, उनकी इनकम कम है और पुअर स्टेट को आप ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हो सेंट्रल टैक्स के शेयर में। तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि इन्होंने इसको कम कर दिया, उन्होंने कहा ठीक है इनको हम कम कर देते हैं, और दूसरा उन्होंने टैक्स एफर्ट को 2.5% वेट दे दिया कि जो स्टेट टैक्स कलेक्शन बढ़ा रहे हैं, टैक्स एफर्ट कर रहे हैं, उनको इंसेंटिव देने के लिए टैक्स एफर्ट और दे दिया। तो ये वेट है, ये प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पर उन्होंने हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन किया। अब हम बात करते हैं ग्रांट की। तो देखिए ये 15 Finance Commission में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका टैक्स का डिवॉल्यूशन। अब ग्रांट देखिए क्या क्या ग्रांट इन्होंने रिकमेंड की।
तो सबसे पहले स्पेशल ग्रांट। तो देखिए यहाँ पे दो रिपोर्ट है फिफ्टीन Finance Commission की, एक इंटरिम रिपोर्ट है फर्स्ट ईयर के लिए, फाइनल रिपोर्ट है नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए। तो देखिए इन्होंने 2021 से 26 में कोई स्पेशल ग्रांट, फाइनल रिपोर्ट में कोई स्पेशल ग्रांट रिकमेंड नहीं की है, लेकिन इंटरिम रिपोर्ट में तीन स्टेट को इन्होंने स्पेशल ग्रांट रिकमेंड की थी, कर्नाटका, मिजोरम और तेलंगाना। इसके बाद ग्रांट टू लोकल बॉडी, देखिए इंटरिम रिपोर्ट में इन्होंने लोकल बॉडी के लिए नब्बे हजार करोड़ की ग्रांट रिकमेंड की थी और फाइनल रिपोर्ट में इन्होंने जो ग्रांट रिकमेंड की है वो है अगले पांच साल के लिए चार लाख छत्तीस हजार तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए की ग्रांट रिकमेंड की है फाइनल रिपोर्ट में इक्कीस छब्बीस में। अब इस ग्रांट में से सत्तर हजार करोड़ तो जाएंगे हेल्थ केयर सिस्टम के लिए, आठ हजार करोड़ जाएंगे incubation of new city, four fifty crore है वो है municipal share service. Municipal share service क्या है, जैसे इनका ये कहना है कि भाई जैसे पासपोर्ट सेवा केंद्र है सब कुछ ऑनलाइन है, इसी तरह म्युनिसिपल शेयर सर्विस का मतलब है कि सब कुछ आप ऑनलाइन करो, म्युनिसिपलिटी को आप ऑनलाइन करो, आपको बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए सब ऑनलाइन मिल जाएगा, डेथ सर्टिफिकेट ऑनलाइन। तो म्युनिसिपल शेयर सर्विस के लिए इन्होंने फोर फिफ्टी करोड़ रिकमेंड किए और बैलेंस रिमेनिंग जो है, remaining three lakh fifty seven thousand crore, three lakh fifty seven thousand crore है वो उन्होंने रूरल और लोकल, रूरल, रूरल एरिया को दो लाख छत्तीस हजार करोड़ और अर्बन लोकल बॉडी को एक लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए रिकमेंड किए। इसके बाद जो जो उन्होंने पैसे रिकमेंड किए हैं उसको स्टेट को कैसे बांटा, तो स्टेट गवर्नमेंट को पॉपुलेशन को 90% वेट लिया और एरिया को 10% वेट लिया, और जितनी भी ग्रांट जाएगी लोकल बॉडी को उसमें 60% तो क्या है टाइड ग्रांट है, यानी 60% ग्रांट है वो national priority like drinking water supply, rain water harvesting, sanitation इसमें यूज होगी, और 40% ग्रांट है वो अनटाइड है, उसको म्युनिसिपलिटी कैसे भी यूज कर सकती है। इसी तरह परफॉर्मेंस बेस्ड ग्रांट में तो देखिए रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट इन्होंने करीब 17 स्टेट को इन्होंने रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट रिकमेंड की है। सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट में देखें तो सोशल सेक्टर में इन्होंने हेल्थ को 1 लाख करोड़ की ग्रांट रिकमेंड की है, एजुकेशन को 10,000 करोड़ की, एग्रीकल्चर सेक्टर को 45,000 करोड़ की, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 27,000। इसी तरह इन्होंने सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट रिकमेंड की है। State specific grant, state specific grant है तो उन्होंने करीब 50,000 करोड़ की स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट रिकमेंड की है। इंटरिम रिपोर्ट में कोई स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट रिकमेंड नहीं की थी। Recommendation of disaster relief fund to state, देखिए डिजास्टर जब भी होते हैं, जैसे आपने देखा होगा उत्तराखंड में बादल फट गए, चेन्नई में बाढ़ आ गई, तो देखिए डिजास्टर रेस्पॉन्स का काम है वो स्टेट गवर्नमेंट का होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट फंड प्रोवाइड करती है, टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है।
तो Finance Commission का कहना है कि डिजास्टर मैनेजमेंट फंड है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, ये कहता है कि भाई आपको डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड के अलावा एक मिटिगेशन फंड भी बनाना चाहिए। मिटिगेशन फंड प्रिवेंशन, पहले से ही हम प्रिवेंशन लेके चले जिससे डिजास्टर हो ही ना। तो दो फंड होने चाहिए। तो उन्होंने दो फंड रिकमेंड किए कि एक तो आप डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड हो गया और एक मिटिगेशन फंड, दो फंड आप बनाइए, दोनों को कलेक्टिवली हम क्या बोलेंगे, नेशनल लेवल पर national disaster risk management fund और स्टेट लेवल पर state disaster risk management fund. अब कितना दोनों को अलोकेशन किया है, इन्होंने रिकमेंड किया है कि जो state disaster, state disaster risk management fund है इसको एक लाख साठ हजार एक सौ तिरपन करोड़ रिकमेंड किए हैं, जिसमें से 80% जाएगा स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड में जाएगा और 20% जाएगा वो मिटिगेशन फंड में जाएगा। तो दो फंड है, दोनों को कलेक्टिवली हम S D R M F state disaster response and mitigation fund बोलते हैं। तो 80% रेस्पॉन्स फंड में जाएगा और 20% मिटिगेशन फंड में जाएगा। इसी तरह national disaster risk management fund के लिए इन्होंने अलोकेशन रिकमेंड किया है अड़सठ हजार करोड़ का, जिसमें 80% जाएगा रेस्पॉन्स फंड में और 20% जाएगा मिटिगेशन फंड में। इसी तरह देखिए फ्लड, एनुअल फ्लड आते रहते हैं सबसे ज़्यादा, आपने देखा होगा बिहार में सब जगह फ्लड की सिचुएशन हर साल आती है बारिश के मौसम में। तो उन्होंने कहा है कि भाई अब इसके लिए मेजर कैपिटल वर्क की ज़रूरत है क्योंकि रेगुलर रिवर एरोजन हो रहा है, तो Finance Commission इसके लिए रिकमेंड नहीं कर सकता क्योंकि इसमें मेजर कैपिटल वर्क चाहिए। तो उन्होंने इसको रिकमेंड किया है कि इसको आप नेशनल प्रायोरिटी प्रोजेक्ट कंसीडर कीजिए, तभी इसका सॉल्यूशन निकल सकता है। इसके बाद देखिए डिफेंस के लिए, डिफेंस एंड इंटरनल सिक्योरिटी के लिए इन्होंने modernisation fund for defence and internal security recommend किया। इस फंड में पैसा कहां से आएगा? इस फंड में फोर सोर्स से पैसा आएगा। एक तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा ट्रांसफर होगा, डिफेंस पीएसयू है उनके डिसइन्वेस्टमेंट से पैसा आएगा, इसी तरह डिफेंस लैंड है सरप्लस उसके मोनेटाइजेशन से पैसा आएगा, यहां से इसको पैसा मिलेगा। और इसका यूटिलाइजेशन क्या होगा? यूटिलाइजेशन वही है, utilization capital investment for modernisation of defence service. आप डिफेंस सर्विस को मॉडर्नाइज करोगे, सीएपीएफ है, capital investment for CAPF, modernisation of state police force है, ठीक है, स्मॉल कंपोनेंट है वो सोल्जर्स के लिए है, सोल्जर्स के वेलफेयर के लिए। फिस्कल कंसोलिडेशन, फिस्कल कंसोलिडेशन आपको पता ही है, F R B M act, fiscal responsibility budget management act कहता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का फिस्कल डेफिसिट है वो 3% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन अभी फिस्कल डेफिसिट कितना है? अभी देखिए 6.9% है इस साल के लिए जो एस्टिमेटेड है, अगले साल के लिए 6.4% रखा है। तो इन्होंने क्या कहा है, इंडिकेटिव लिस्ट दी है, इंडिकेटिव लिस्ट है। इन्होंने कहा कि भाई फिस्कल डेफिसिट बीस इक्कीस में 7.4 परसेंट रिकमेंड किया है, लेकिन 9.2 परसेंट करीब है। इक्कीस बाईस में 6 परसेंट बोला है, इक्कीस बाईस में 6.9 परसेंट है गवर्नमेंट का एस्टिमेट। और 2022-23 के लिए 5.5 बोला है, गवर्नमेंट का कितना है, करीब 6.4 परसेंट है जो अभी बजट आया है। तो उन्होंने इंडिकेटिव टारगेट रिकमेंड किए हैं। इसी तरह GDP, debt to GDP ratio का टारगेट रिकमेंड किया है। इसी तरह स्टेट गवर्नमेंट के लिए फिस्कल रोड मैप इन्होंने दिया है। तो स्टेट गवर्नमेंट का, सारे स्टेट गवर्नमेंट का देखें तो इस समय रेवेन्यू डेफिसिट की जगह सरप्लस चल रहा है, सबका माइनस में है, सरप्लस चल रहा है। फिस्कल डेफिसिट सबका तीन परसेंट रिकमेंड किया है और पच्चीस छब्बीस तक debt to GDP ratio thirty two point five percent recommend किया है। इसके बाद फिस्कल रूल्स, फिस्कल रूल्स के लिए क्या उन्होंने रिकमेंडेशन दिया है? इन्होंने कहा है if India wants to achieve its full potential for economic growth then it has to improve the quality and efficiency of public spending and financial management. आपको क्वालिटी मैनेज करनी है पब्लिक स्पेंडिंग की, तो इसके लिए इन्होंने तीन पिलर बताए हैं। एक तो है fiscal rules across all level of government, fiscal rule होना चाहिए हर लेवल की गवर्नमेंट के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो। पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम होना चाहिए, टाइमली रिपोर्टिंग होनी चाहिए फिस्कल इंडिकेटर्स की, और तीसरा इंडिपेंडेंट असेसमेंट होना चाहिए फिस्कल रूल के लिए। इसके अलावा इन्होंने इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल रिकमेंड की है। इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल होगी और वो उसका एडवाइजरी रोल होगा, गवर्नमेंट को क्या करेगी, एडवाइस देगी। इसके अलावा ट्रेजरी सिंगल अकाउंट रिकमेंडेशन दी। ट्रेजरी सिंगल अकाउंट क्या होता है? देखिए गवर्नमेंट के बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, बहुत सारी मिनिस्ट्री होती है, बहुत सारी ऑटोनोमस बॉडी होती है, गवर्नमेंट उनको ग्रांट देती है। तो क्या होता है कि गवर्नमेंट काफी सारे बोरोइंग करती है, लेकिन देखा जाए तो गवर्नमेंट ने इतनी सारे ग्रांट दे रखी है, किसी ने ग्रांट यूटिलाइज नहीं की है, बैंक अकाउंट में पैसे पड़े हुए हैं, उधर गवर्नमेंट बोरो कर रही है। तो उन्होंने बोला है ट्रेजरी सिंगल अकाउंट हो, ट्रेजरी सिंगल अकाउंट है तो गवर्नमेंट की जितनी भी मिनिस्ट्री है, डिपार्टमेंट है, ऑटोनोमस बॉडी है जिसको गवर्नमेंट ग्रांट देती है, तो ट्रेजरी सिंगल अकाउंट आरबीआई में ओपन किया जाता है। तो गवर्नमेंट मॉनिटर करती है। तो जब भी कोई ऑटोनोमस बॉडी या मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट को पैसे की जरूरत होती है तो आरबीआई क्या करता है, गवर्नमेंट के अकाउंट से पैसा ऑटोनोमस बॉडी के ट्रेजरी सिंगल अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। तो गवर्नमेंट उसको मॉनिटर करती रहती है कि फंड यूटिलाइज हो रहा है कि नहीं, और जैसे ही इकतीस मार्च आती है, फंड अनयूटिलाइज्ड है, वो वापस आरबीआई क्या करती है, ट्रेजरी सिंगल अकाउंट से पैसा गवर्नमेंट के अकाउंट में ट्रांसफर कर देती है, क्योंकि गवर्नमेंट का अकाउंट कौन, आरबीआई मेंटेन करता है। इससे क्या होगा, फंड का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा। गवर्नमेंट काफी सारी बोरोइंग करती है कि पैसा नहीं है, पता लगता है कि ऑटोनोमस बॉडी के अकाउंट में पैसा पड़ा है, उन्होंने यूटिलाइज नहीं किया, मिनिस्ट्री के पास पैसा पड़ा है, यूटिलाइज नहीं किया।
तो यही है फ्रेंड्स 15th Finance Commission. तो कंप्लीट है आपका चैप्टर। तो आप ये नोट्स है I S self dot com से फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो। ये मेरा मोबाइल नंबर है, कोई भी इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेरी है आप पूछ सकते हो। और आप वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.